सरकारी वेकेंसी के यूटूब चैनल के उपर जैसा कि हम आप सब के लिए ने ने वेकेंसी और अपडेट्स लाते रहते हैं सरकारी जॉप्स के वैसे इस बार भी एक नया अपडेट आया है तो हम सब अपने दोस्तों को और अपने सब्सक्राइबस को बता दे कि अभी तमिन लाडू पुलीस का हमारे पास SI एडमेट का डाउनलोड होने का नोटिफिकेशन जारी हो गया है अब यह जो नोटिफिकेशन आया है यह आपको बता दें कौनसी पोस्ट का है यह है अपने पास SSCT SI सब इंस्पेक्टर सिविल डेपार्टमेंट का है टोटल वेकेंसी इसकी 554 आई थी जो लोकेशन स्टेट है वो इसकी तेलंगाना है तो आप सब इसको पहले आप लोगोंने फॉर्म भरा गया है यह हमारे चार आठ जुलाई दो हजार बारा अधर टाउंस इन तेलंगाना सेटी इसके अदर तो यह हमारे पार डाउनलोड होने के लिए आ चुका है हम इसका ओवर्वीव थोड़ा सा और देख लेते हैं यह ओर्गनेजेशन कौन है तेलंगाना स्टेट लेवर पुलीस रिकूट्मेंट बोर्ड है जो तेलंगाना का है और पोस्ट कौन सी है सेटी एसाई सिविल है टोटल वेकेंसी इनकी पास आ रही है 554 पोस्ट है एक्जाम डेट साथ अगस्त दो हजार बाईस को है एड्मिट कार 382022 से 582022 की बिच्पर डाउनडोड किये जाएंगे मोड कौन सा अगा ओनलाइन होगा और लोकेशन कौन सी होगी तेलंगाना होगी जो एड कंडिडेट्स बढ़ रहे हैं उनकी जो जो पोस्टिंग होगी वो तेलंगाना के अंदर ही होगी क्योंकि ये स्टेट PCS के अंदर आ रहा है इसको स्टेट जो पोस्टिंग ही कही जाएगी तो इसके लिए हम देख सकते हैं कि ओफिशल वेबसाइट के उपर इन लोगों ने अपना नोटिफिकेशन जारी कर दिया जहां पर आप देख सकते हो यहां पर आरका है डाउनलोड हॉल टिकेट अब जैसे इनका पास चालू होता है आके पास यहां पर जो लिंक है क्लिकेबल हो जाएगा चाहसे जो कैंडिडेट्स है वो यहां ओफिशल वेबसाइट से अपना वो डाउनलोड कर सकते हैं तो अब थोड़ी सी हम इसकी स्टेटस जान लेते हैं तो जो तेलंकाना स्टेट पुलीस ऐसा एड्मिट कार्ड इसका स्टेटस क्या है डाउनलोड बाइट एकाउंट जो आठ बजे से 30 जुलाई को बारा बजे बाद उनका मौर्णिंग में और बारा बजे आधी रात को कब आपका अगस्ट 5 तक अपने डाउनलोड कर सकते हैं उसके बाद ये आपका एड्मिट कार्ड स्टेटस हट जाएगा तो इसलिए मेरे अभी दोस्तों से नुरोध है जिन्होंने टी एसाई एड्मिट कार्ड जो चॉप की वेकेंसी बरी थी वो अपना as soon as possible एड्मिट क डाउनलोड कर ले अपने पास pen pencil rubber बढ़ा कि बिल्कुल अपने पास red code ready रहे ताकि end वक्त पे हमें कोई दिकत ना हो और इसी बाद में उन्होंने कुछ instructions भी जारी किये हैं कि सुन्हें आपकी तेलंगाना state police board ने उन्होंने बोल रखाए कि one hour before to the state of exam nominees are allowed in examination room मतला आपको एक दिया जाएगा center में तो दोस्तों ऐसी का हम थोड़ी सी भी नादानी में गलती ना करें जो हम टाइम से अपने जो state पे center पे पहुंचे और as soon as possible अपने वह जो विजिटिंग जो बंदा होता है उसको अपना card दिखा के और अपनी entry ले और उसको download कैसे किया जाएगा यह जैसे आपको हमने बता दिया यहाँ पे download haul tickets आ रही है आपको इसके उपर click करना है देन आपको अपना इसको click करने कली आप से login screen मंगेगा जापे mobile number और आके password होंगे जैसे आप अपना mobile number और password डाल देंगे देन आप उसका easily अपना admit card को download कर सकते हैं और उसको admit card download करके अपने आपका लिंक ओपन नहीं हो रहा है क्योंकि अभी वहां से आपका आगे से चालू नहीं किया है जैसी चालू हो जाएगा तो हमारे website की उपर भी आपका automatic आपको वहां पर redirect कर दिया जाएगा अभी आप जैसे देख सकते हो इसी की official website जैसे आप click करोगे इसकी official website पर आपको आपर शो किया जा रहा है download haul tickets तो आप लोग इस पर click करते रहें जैसे आपका on on होगा यह आपको उसी page पर आपको redirect कर देगा तो यह हमारी vacancies थी जिसके बारे में सारी चीज़ बताई गई है और उसमें कुछ questions भी पूछे जाते हैं हमारे पास जैसे इसी exam date कब आएगी जैसे 7 अगस 2022 को आई है इसकी haul ticket कब available होगी जो 30 July 2022 से आपको 8 बज़े बाद available हो जाएगी पर बात यह है कि अभी भी जो हमारे जो TS तेलंगाना state police board की जो website है उन्होंने अभी इसको जारी नहीं किया है बस उन्होंने notification लगा के छोड़ दिया है तो यह जो भी information आपको center की card ही कहां से मिलेगी तो वो सारे जो users हैं वो हमारी website पर आके आप चेक कर सकते हैं जो जो information आएगी हम इसको daily to update करते रहेंगे और मेरी दोस्तों से दर्खास्त है कि वो हमारे telegram और whatsapp चैनल पर जूड़ जाएं और अब तक की latest खबर को आप easily हमारे चैनल पर find out कर सकते हैं तो दोस्तों मुझे आशा है कि आपको हमारी dv जानकरियाक लिए काफी लाप्चिच जो काफी आपको से benefit मिला होगा hopefully कि आप हमसे जुड़े रहें और आगे आने वाले notifications आप हमसे लेते रहें Thank you